हेलो तो स्वागत है आपका Tech Tonic में। तो इस वीडियो में बात करने वाला हूँ जो इंडिया के अंदर GPU और pc building scams हो रहा है, जो यूट्यूबर और रिटेलर मिलके दोनों स्कैम कर रहे हैं नॉर्मल पब्लिक का, उसके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज मैंने एक वीडियो देखी जिसमें एक यूट्यूबर जो कि यूट्यूब पे काफी फेमस है एंड एक रिटेलर जिसका खुद का यूट्यूब चैनल भी है, वो एक बजट बिल्ड बेच रहा था तैंतीस हजार पाँच सौ के अंदर एंड इस प्राइस रेंज में वो इस बिल्ड को काफी एक वर्दी बिल्ड बता रहा था, लेकिन ऐसा नहीं है और वो मैं आपको वीडियो के अंदर आगे बताने वाला हूँ। इस पूरी वीडियो में वो स्पेक्स बताता है इस बिल्ड की एंड ये बताता है कि कैसे सबसे one of the best build है under this price range, but असलियत ये है इससे कहीं ज्यादा बेटर पीसी बन सकता है एंड इससे कम प्राइस के अंदर, एंड वो पीसी भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसने इस बिल्ड के अंदर यूज कर रहा है प्रोसेसर आई फाइव का टेन जनरेशन का एफ सीरीज वाला, जो कि आपको टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का मिलेगा। मदरबोर्ड यूज कर रहा है फोर टेन मदरबोर्ड, जो कि आपको five thousand eight hundred fifty rupees का पड़ेगा। रैम यूज करिए एट जीबी की two thousand eight hundred rupees की। स्टोरेज यूज करिए S S D two fifty G B N V M E वाली, जो पड़ेगी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज की। एक वन टीबी की सेकेंडरी स्टोरेज भी यूज करी थी, जिसका प्राइस वीडियो में नहीं बताया। तो GPU यूज करा था फोर थाउजेंड रुपीज का, G T seven ten. Power supply use करी थी फोर हंड्रेड वॉट की टू थाउजेंड फोर हंड्रेड की एंड सीपीयू कैबिनेट यूज करा था टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। एंड अगर आप इन सबको ऐड करेंगे तो टोटल बनेगा thirty thousand nine hundred fifty rupees without hard disk drive. तो चलिए अब इस बिल्ड को ब्रेक डाउन करते हैं। तो इन्होंने चूज करा था आई फाइव का टेन जनरेशन जो कि टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का था एंड जी टी सेवन टेन जो कि फोर थाउजेंड का था। इसका मतलब अगर आप दोनों को मिला देंगे तो बन जाएगा चौदह हजार नौ सौ रुपए। एंड इस प्राइस रेंज के अंडर अंडर मतलब चौदह हजार के अंदर आपको आई फाइव का इलेवन जेन मिलता है नॉन एफ वाला प्रोसेसर, जिसके अंदर आई जी पी यू मिल जाएगा, जो कि होगा U H D seven thirty. And ये GPU सेवन टेन से काफी बेटर है, आप सामने देख सकते हैं इन दोनों का कंपैरिजन।
Damn, this nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad.
तो जैसे कि आपने देखा है कितना बकवास कार्ड है G T seven ten and इस पे मैंने एक पूरी वीडियो बना रखी है जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। तो आप देख सकते हैं कि कैसे ये स्कैम करा जा रहा है, एक ऐसा नॉन वर्दी कार्ड दिया जा रहा है महंगे प्राइस पे, बल्कि उससे सस्ता एक आई जी पी वाला सिस्टम भी बन सकता था। तो मदरबोर्ड चूज करा है फोर टेन जो कि पड़ेगा five thousand eight hundred fifty rupees का, जो कि काफी ओवर प्राइस है। एंड ये परफॉर्मेंस ही बहुत बकवास देगा, इसके अंदर एकदम बकवास वी रैम है, आपकी परफॉर्मेंस बिल्कुल जाने वाली है। एंड अगर आई फाइव जैसा भारी प्रोसेसर लगा रहे हैं तो आप भूल जाइए परफॉर्मेंस के बारे में। इससे बेटर होता अगर ये लगाता है एम एस आई का H five ten M pro E motherboard, जो कि इससे तीन सौ रुपए सस्ता एंड काफी बेटर है, उसके अंदर काफी ज्यादा अच्छी वी रैम्स है एंड वी रैम्स के नंबर भी उसके अंदर ज्यादा है। तो चलिए बात करते हैं रैम की। तो रैम इन्होंने दी है आठ जीबी की डी डी आर फोर जो कि टू थाउजेंड एट हंड्रेड की है। एंड अगर आप सेम रैम अमेज़न पे लेने जाएंगे तो two thousand seven hundred eighty rupees की पड़ेगी। हाँ, ये ज्यादा कम प्राइस नहीं है, लेकिन अगर आप ऑफलाइन जाते हैं तो आपको एक बेटर प्राइस मिलना चाहिए रैम के अंदर। एंड इस समय जो रैम के प्राइस है वो काफी अच्छे हैं, लेकिन स्टिल इन्होंने टू eight hundred rupees की दी है, जो कि एक ओवर प्राइस रैम हो जाती है इस प्राइस में। तो एनवीएमई इन्होंने चूज़ करी है टू फिफ्टी जीबी की, जिसका रेट है टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड जो कि इस बिल्ड में सिर्फ़ एक ऐसी चीज़ है जो कि बेस्ट प्राइस पे है। एंड आप सेम प्राइस पे इसको अमेज़न से भी खरीद सकते हैं। एंड फिर उन्होंने लगाई है वन टेराबाइट की हार्ड डिस्क ड्राइव जो कि यूजलेस है इस फॉर्म फैक्टर के लिए, क्योंकि जो ये बिल्ड बनाया गया था, वो एक बच्चे के लिए था जो फिफ्थ क्लास का था एंड उसका मेन काम था स्कूल का काम करना। ये गेमिंग पीसी नहीं है, इसका मतलब कोई भी हैवी गेम्स जो भी ज़्यादा साइज़ की होती है वो नहीं डलने वाली थी, सिर्फ़ पीडीएफ या फिर वर्ड बनने वाली थी एंड वो सिर्फ़ किलोबाइट्स के अंदर होती है तो इसका मतलब वन टेराबाइट की हार्ड डिस्क ड्राइव लगाना यूजलेस है। अंटिल आपको इसकी ज़रूरत नहीं हो स्टोरेज की, आपको उससे ज़्यादा स्टोरेज नहीं लेनी चाहिए। और इन्होंने जो ग्राफिक कार्ड लगाया है फोर थाउज़ेंड का वो यूजलेस है इस प्राइस के अंदर, जो हमने आई लगाया वो इससे बेटर परफॉर्मेंस दे देता है। तो जो उन्होंने पावर सप्लाई लगाई है 400 वोट की 2400 रुपए की पड़ी है। एंड इस प्राइस रेंज के अंदर आपको एंटी स्पोर्ट्स की तरफ़ से एक 400 वोट की पावर सप्लाई आती है one thousand three hundred twenty five rupees की। एंड इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है एंड एक अच्छे ब्रांड से आती है तो इसे खराब होने का कोई टेंशन भी नहीं लेना। एंड सीपीयू कैबिनेट चूज़ करा है टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड का। एंड इससे बेटर आपको चिपट्रॉनिक्स पे कैबिनेट मिल जाएगा टू थाउज़ेंड थ्री हंड्रेड का। एंड कभी कभार वो दो हज़ार के आसपास भी मिलता है, अगर आप सही टाइम पे उसको खरीद लेते हो। तो जो मेरा बिल्ड बन रहा है वो है आई फाइव का इलेवन जन का नॉन एफ़ सीरीज़ वाला प्रोसेसर जो कि आपको अंडर फोर्टीन थाउज़ेंड मिलेगा। मदरबोर्ड फाइव टेन जो कि फाइव थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड का है। रैम two thousand seven hundred and twenty rupees की। स्टोरेज मिलेगी आपको two fifty G B N V M E two thousand five hundred secondary storage की हमें ज़रूरत है नहीं इस बिल्ड के अंदर। GPU आपको फ्री मिलेगा जो प्रोसेसर के साथ आता है U H D seven thirty power supply आपको मिलेगी one thousand three hundred and twenty five की। सीपीयू केस मिलेगा two thousand and three hundred rupees का। एंड जो मेरा बिल्ड बन रहा है वो पड़ेगा आपको twenty eight thousand three hundred and forty five rupees का। एंड इस प्राइस रेंज के अंदर एक काफ़ी केपेबल बिल्ड है। इसके अंदर आप लाइट गेमिंग भी कर सकते हैं सेवन ट्वेंटी पी पे। सारे काम जो ऑफ़िस वगैरह के वो तो बहुत आराम से कर देगा। जो मैंने पीसी बिल्ड करा है वो अंडर ट्वेंटी एट थाउज़ेंड है एंड इनका पीसी बिल्ड था थर्टी थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड का। मतलब पाँच हज़ार एक सौ पचपन रुपए का फ़र्क मिलेगा आपको यहाँ पे। बट जो मेरा बिल्ड होने वाला है वो फ्यूचर प्रूफ है क्योंकि इसके अंदर एक बेटर मदरबोर्ड रखा है एंड इसकी परफॉर्मेंस भी कहीं कम नहीं होने वाली। एंड जो आपके पास पैसे बचे हैं, आप उससे सिक्सटीन जीबी रैम ले सकते हैं, जो कि आपको छह सौ रुपये सस्ती भी मिलेगी, करीब पाँच हज़ार की पड़ जाएगी दो रैम आठ जीबी की। तो ये था आज का स्कैम एंड मैंने इसको एक्सपोज करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए एंड सौ लाइक होने के बाद मैं कमेंट के अंदर आपको बताऊँगा कि ये वीडियो किस यूट्यूब चैनल पे अपलोड करी गई थी और कौन से रिटेलर की थी। Thank you for watching and please support this video and और ऐसे लोगों को एक्सपोज करने में मदद करिए।